Hello students, welcome to my YouTube channel. Students, आज की वीडियो में मैं आपको class-9th की एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 1 करवाने जा रही हूँ। तो चलिए इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं। स्टेटमेंट क्या है? इन फिगर 6.28, ये फिगर है, find the value of x and y and then show that A B parallel to C D. उन्होंने एक फिगर दी हुई है जिसमें हमने एक्स या ये एंगल एक्स है और ये एंगल वाई है, ये वाला एंगल 50 डिग्री है, ये एंगल 130 डिग्री है। हमने एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और हमने ये भी शो करना है कि ए बी जो लाइन है वो सी डी लाइन के पैरेलल है। ठीक है, तो ये तो स्टेटमेंट थी। चलिए अब सॉल्व करते हैं इसको। तो मैंने सेम फिगर ड्रॉ कर ली है। ठीक है, अब देखिए, ये देखिए, ये जो यहाँ पे एंगल वाई जो दिया हुआ है, ये, ये वाई है और यहाँ पे 130 डिग्री भी है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं 130 जो है वो लिख लेती हूँ, फिगर में ये दिया हुआ है। ठीक है, ठीक है, सेम फिगर में ये जो दिया हुआ है, ठीक है, ये सेम मैंने बना ली। तो अब देखिए, ये y हम लिखेंगे, y जो है इधर y है और यहाँ 130 डिग्री एंगल है, ये दोनों एंगल इक्वल हैं। क्यों? इसका रीजन क्या है? ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स हैं। ठीक है, क्यों है, क्या है ये, इसका रीजन क्या होगा? वर्टिकली ऑपोजिट हमें साफ दिखाई दे रहा है ये। ठीक है, y is equal to 130 degree, reason vertically opposite angle, vertically opposite angles, तो ये इसका रीजन हो गया, y is equal to 130 degree। ठीक है, तो ये वर्टिकली ऑपोजिट दो लाइनें आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं। देखिए ना, ये लाइन, ये ट्रांसवर्सल लाइन है और ये सीडी लाइन है, दो लाइनें आपस में, अ, इंटरसेक्ट कर रही हैं एक पॉइंट पे, तो ये जो ऑपोजिट एंगल होते हैं, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, ये क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट क्या है, ये देखिए, ये, ये एक लाइन है। ठीक है, ये एक लाइन है, इस लाइन के इस तरफ देखिए, यह एंगल 50 है और ये एक्स है, इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। एक लाइन है, उस लाइन के एक पॉइंट के एक तरफ, इस साइड में एक तरफ जो एंगल है लाइन पे जो बन रहे हैं, ठीक है, तो उनका सम जो होता है 180 डिग्री होता है। तो हम लिखेंगे x plus 50 is equal to 180 degree. इसका रीजन क्या होता है, ये क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर। इसका रीजन क्या है, लीनियर पेयर।
तो ये हो गया, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे हम जो 50 है इसको दूसरी तरफ ले जाएंगे तो x is equal to 180 minus 50, 180 में से 50 माइनस किया तो यू आ गया 130 डिग्री, ठीक है। तो हमारा x जो है आ गया 130 डिग्री और y भी हमारा 130 डिग्री हो गया। इसका क्या मतलब हुआ कि x is equal to y हो गया, this is equal to 130 degree, कि ये जो x, ये वाला x और ये y हमें दोनों हमने फाइंड आउट कर ली, यही हमें फाइंड करने को बोला था कि x और y की वैल्यू फाइंड आउट करो, वो आ गया दोनों 130 डिग्री। लेकिन साथ में हमें ये भी बोला है कि A B parallel to C D proof करो। अब देखिए जो ये जो है x और ये y जो है ये क्या है, अगर ये इक्वल आ गए हैं इसका मतलब ये क्या है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ये इक्वल आ गए, तो इसका क्या मतलब हुआ, अगर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल आता है तो उसका क्या मीनिंग होता है कि ये ए बी लाइन है वो सी डी के पैरेलल है, ठीक है ना। ये तभी पॉसिबल होता है, दो ए बी लाइन तभी उसके पैरेलल होती है जब, अ, जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल जो है वो इक्वल आ गए। ये, ये प्रूव करता है कि ए बी लाइन जो सी डी लाइन के पैर-, अ, पैरेलल है। तो हम लिखेंगे since alternate interior angles are equal, therefore, therefore AB parallel to CD। यही हमने प्रूफ करना था। तो I hope आपको अच्छे से समझ लग गया होगा। Thank you.